बच्चों के लिए खांसी, जुकाम और कफ का नुस्खा आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, अगर आपके बच्चे भी इस समस्या से परेशान हैं तो आप ये नुस्खा आजमा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद सा नुस्खा आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ और ये घर की चीज़ों से बना हुआ नुस्खा रहेगा, लेकिन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे सामग्री में आप देख रहे हैं दोस्तों, ये ली है हमने अजवाइन। अजवाइन का आपको पता ही है, गर्म तासीर की होती है और सर्दियों में आप इसे खाते हैं तो आपके शरीर में बहुत सारे फ़ायदे देती है ये। साथ ही साथ आपके चेस्ट में, लंग्स में ये जो है कफ नहीं जमने देती है और सर्दी जुकाम से भी ये आपको बचाती है। और अगर आपकी छाती में, लंग्स वगैरह में कफ भरा हुआ है तो उसको भी ये तुरंत बाहर कर देती है। तो आप ये नुस्खा अपने बच्चों को दे सकते हो। इसमें मैं आपको दो तरीके बताऊंगी, दोनों ही तरीके आपको तीन से चार दिन आजमाने होंगे और बच्चा जो है आपका एकदम ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पे जो अजवाइन आप देख रहे हैं, हमें इतनी ज़्यादा अजवाइन नहीं लगेगी, थोड़ी सी अजवाइन का हमें इस्तेमाल करना है। ये हमारे पास खाना खाने वाली चम्मच है और चम्मच से आप आधी चम्मच भरेंगे ना, उससे भी थोड़ी सी कम आपको अजवाइन ले लेनी है, पूरी आधी चम्मच नहीं लेनी है। उसको आपको क्या करना है, डेढ़ कप पानी में डालकर और अच्छे से बॉईल करना है जब तक कि पानी अपनी क्वांटिटी से आधा रह जाए, इतना बॉईल कर लेना। पानी जब अच्छे से बॉईल हो जाएगा ना तो उसका कलर आप देख रहे हैं, यहाँ पे हमने साइड में कप में रखा हुआ है ये बनाकर इस तरह का आपको दिखेगा। बस ऐसा ही आपको बना के एक बार ये रख लेना है। किसी कांच के बर्तन में इसे आप रख लेना। जब आपको लगे इसका टेम्परेचर हल्का सा कम हो गया है, उसके बाद में हम इसमें एक चीज़ और जो है मिक्स करेंगे और ये ज़रूरी है, जो चीज़ें हम यहाँ पे ले रहे हैं ना, ये दोनों ही चीज़ ज़रूरी है दोस्तों, आपको इसको इसी तरीके से बनाना है। ये है हमारे पास शहद, आपको जो है एक से डेढ़ चम्मच भर के इसके अंदर जब इसका टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाए उसके बाद में शहद मिक्स कर देना है। शहद भी जो होता है ना, ये दोस्तों आपको सर्दी जुकाम ठीक करने के साथ साथ जो फेफड़ों में कफ जमा हो जाता है, चेस्ट में कफ जमा हो जाता है, उसको भी पूरा बाहर कर देता है। तो इस तरीके से आप इसे किसी भी कांच के बर्तन में बनाकर एक बार सुबह के टाइम रख लेना और दिन भर आपको बताए गए तरीके से इसे देना है। तो यहाँ पे हमने शहद इसके अंदर जो है मिक्स कर दिया है और ये हमारी दिन भर के लिए जो है नुस्खा बनकर तैयार हो गया है। अब अगर आपके बच्चे एक साल से दो साल के बच्चे हैं, एक और दो साल के बच्चे हैं, तो आप इसे दिन में तीन से चार बार पिलाएंगे। तीन तीन चार चार घंटे के अंतराल में एक से दो चम्मच आप इसे दे सकते हो। एक साल का बच्चा है तो एक चम्मच दे दें, दो साल का बच्चा है तो दो चम्मच दे दें। उससे बड़े बच्चे हैं जैसे तीन साल के, चार साल के, तो इसका डोज ऐसे ही आप बढ़ाते जाएंगे। ढक्कन लगाकर इसे रख लेना और जब भी आप देंगे ना इसको, किसी स्टील के बर्तन में कटोरी में निकाल लेना और हल्का सा गर्म करना इसे, जिससे बच्चा आसानी से पी सके। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा गर्म करने के बाद में आप इसे चम्मच की सहायता से बच्चे को पिला सकते हो। दिन, दिन में जो है एक दिन में 3 से 4 बार आपको ये देना है, सुबह के टाइम में और रात के टाइम में आपको ये ज़रूर देना है। और दिन में जैसे मैंने बताया 3-4 घंटे के अंतराल में आप इसे दे देना। 3 दिन में ही आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। और 3 दिन ये आपको तीनों दिन अलग-अलग सुबह के टाइम बना लेना है। एक बार बनाकर 3 दिन इस्तेमाल ना करना, इसे रोज़ाना आपको एक बार बनाना होगा और दिन भर देना होगा। इसके साथ-साथ आप जो है बच्चों को ठंडा पानी पीने के लिए ना दें। जब भी बच्चा मांगे तो हल्का सा गुनगुना सा पानी करके आप बच्चों को पीने के लिए देना। ठंडी चीज़ों के परहेज करना तो जल्दी ठीक होएगा आपका बच्चा। दोस्तों जब भी आप इसे देना शुरू करें तो 3-4 दिन आप लगातार देना। ऐसा नहीं आज आपने दे दिया तो कल आप नहीं दें और बोले कि फ़ायदा नहीं हुआ, नहीं, 3-4 दिन लगातार देना। अगर किसी के बच्चे की तबीयत पहले से अ-, ख़राब थी मान लो और उसकी दवाई चल रही है तो आप दवाइयों के साथ भी इसे दे सकते हो। दवाई बंद नहीं करनी है आपको, दवाइयों के साथ में भी आप इसे दे सकते हो। अगर दवाइयाँ नहीं हैं तो आप इसे बनाकर 3-4 दिन लगातार देना और जो परहेज आपको बताए हैं उनका आप ध्यान रखना। इसके साथ साथ जिन बच्चों की चेस्ट में, लंग्स में कफ बहुत ज़्यादा जम हो गया है, छाती में से आवाज़ आने लगी है, घर घर की कफ की आवाज़ आती है, तो आप ये और ट्राई करना, साथ के साथ ये और ज़रूर देना। पिलाने के साथ साथ आपको ये नुस्खा भी करना है। आपको ले लेनी है अजवाइन, 4 से 5 चम्मच अजवाइन आपको लेनी ही होगी, क्योंकि तभी ये नुस्खा जो है अच्छे से बन पाएगा। दोस्तों अजवाइन को आपको कॉटन के कपड़े में रखना है या मलमल के कपड़े में। अगर कपड़ा पतला है कॉटन का तो आप उसे डबल लेयर कर लेना और फिर ये बनाकर तैयार करना। ऐसा नहीं एकदम पतला सा कपड़ा उस पर आप बना लें, नहीं तो आगे का जो प्रोसेस करेंगे उसमें ये ख़राब हो जाएगा। इसलिए कपड़ा जो है कॉटन का होना चाहिए, पतला है तो उसे डबल कर लेना और इस तरीके से आप इसे बांध कर लेना। बांधते समय एक चीज़ ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा टाइट आपको नहीं बांधनी है, थोड़ी सी हल्की सी बांधनी है, जिससे कि जब ये बंद कर तैयार हो तो ये हल्की सी फ्लैट लगे नीचे से, जिससे कि आपको नुस्खा आजमाने में थोड़ी सी आसानी रहेगी। तो यहाँ पे हमने इसको बांध लिया है, आप रबर से भी इसे जो है पैक कर सकते हो। तो इस तरीके से इसको हल्का सा आप दबाकर और नीचे की साइड से थोड़ा फ्लैट कर लेना, जिससे कि आपको आसानी रहेगी नुस्खा आजमाने में। अब इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है, इसका इस्तेमाल करने के लिए आप घर में आपके लोहे का तवा वगैरह होगा, तवे का इस्तेमाल करना है। लोहे का तवा है तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसको आप एक बार गर्म करेंगे ना तो इसकी गर्माहट काफ़ी देर तक बनी रहेगी। यानी कि ये पोटली वाली जो है ये आपको कम से कम 4 से 5 मिनट तक सिकाई करनी है इसकी। तो ये जो लोहे का तवा होता है हल्का सा भारी होता है, इसमें गर्माहट ज़्यादा देर तक रुकेगी। इसको बहुत ज़्यादा देर तक गर्म करने की ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ी सी देर रख के इसे गर्म कर लेना और फिर आप इसको इस तरीके से पास में रख लेना किसी दूसरी वस्तु के ऊपर, जिससे कि ये तवा आपको गर्म ना लगे। और अब इस पोटली को इस तरीके से रखना, इसके ऊपर एक साथ रख के नहीं छोड़ देना, नहीं तो कपड़ा जो है जलने लग जाएगा। ये चीज़ आप ध्यान रखना। इसको ऐसे ही बीच में उठा उठा कर थोड़ी थोड़ी देर में और गर्म कर लेना। इससे क्या होगा, अजवाइन भी हल्की सी गर्म हो जाएगी, कपड़े में भी गर्माहट रहेगी। बस आप इसको गर्म करने के बाद में इस तरीके से चेक करना, जो आपके हाथ का ऊपर वाला हिस्सा है ना, ऊपर की स्किन है, इस पे चेक करना, क्योंकि ऊपर की जो स्किन होती है ये ज़्यादा सेंसिटिव होती है। जब आप इस पे आपको सुहा रहा है ना ये, तो आपके बच्चे को भी अच्छे से सुहाएगा ये। अगर आपने हथेली पे इसको चेक किया तो हथेली जो है ना हमारी ज़्यादा गर्म जो है सहन कर लेती है दोस्तों, और ऊपर की जो स्किन है ये ज़्यादा सहन नहीं कर पाती है। ये स्किन ऐसी ही होती है जैसे बच्चों की स्किन होती है। तो आपको यहाँ पे चेक करके इसको अच्छे से और फिर सिकाई करनी है। सिकाई करते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि बच्चे की स्किन पे इसे डायरेक्ट ना रखना, पतला सा कपड़ा रखना और फिर आप इसे सिकाई करना। और जब ये हल्की सी ठंडी हो जाती है तो वापस तवे पे हल्का सा इसे गर्म कर लेना और फिर से सिकाई करना। कमर की, छाती की आप सिकाई कर सकते हो बच्चे की। इससे क्या है, उनको सांस लेने में भी अच्छा लगेगा, दिक्कत नहीं होगी जो कफ के कारण दिक्कत हो रही है, और साथ के साथ कफ भी जो है बाहर निकलना शुरू हो जाएगा, बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा इस नुस्खे से। तो ये जो नुस्खा है ना, आप दिन में दो बार आजमा सकते हो। और जो ये मैंने अभी नुस्खा बनाकर बताया था पिलाने के लिए, इसको आप तीन से चार बार देंगे दिन में, सुबह और शाम को आपको ज़रूर देना है इसे। दिन में आप अगर अपनी सुविधा के अनुसार दे सकते हैं तो ज़रूर दे ले। पोटली वाला नुस्खा भी इसी तरीके से है दोस्तों। अगर आप थोड़ा सा सरसों का तेल लगाकर और फिर सिकाई करते हैं तो और जल्दी फ़ायदा होगा। तो आप इस तरीके से जो है ये नुस्खे आजमा सकते हो। अगर आपको मेरे नुस्खे पसंद आते हैं ना, प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करो और शेयर किया करो, क्योंकि ये छोटे-छोटे नुस्खे जो हैं बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं और सभी को इससे बेहद फ़ायदा मिले कम खर्च में। तो आप ज़रूर शेयर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना नुस्खा आपको कैसा लगा, और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।